दोस्तों, प्रधानमंत्री modi के तीसरी बार शपथ ग्रहण के बाद से ही Jammu कश्मीर में तीन लगातार हमले हुए हैं, आतंकी हमले हैं। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान का एक आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद, इससे लिंक्ड एक टेरर ग्रुप है जिसने इस हमलों की जिम्मेदारी ली है जो कि Jammu कश्मीर में हुए हैं। हाल ही में जो अभी एक हमला हुआ है वो हुआ है आर्मी पोस्ट पर Jammu कश्मीर के Doda में। आज के सेशन में हम इसी के बारे में डिटेल में बात करेंगे। यहाँ पर पांच आर्मी soldiers और एक special police officer, इनको इंजरीज हुई हैं जब मिलिटेंट्स ने, जो कि लिंक्ड हैं कश्मीर टाइगर्स से, जो ऑफशूट टेरर ग्रुप है जैश ए मोहम्मद का, इसने ओपन फायर कर दिया आर्मी के टेम्परेरी ऑपरेटिंग बेस पर Jammu कश्मीर के Doda डिस्ट्रिक्ट में। ये जो encounter, इस संबंध में encounter और सर्च ऑपरेशन अभी जारी हैं। ये तीनों ही जगह पर इनको किया जा रहा है। Reasi में हुआ, उसके बाद Kathua और अब Doda. Kathua हमले के बाद से ही encounter और सर्च ऑपरेशन जो है चल रहा है इन terrorist को पकड़ने के लिए, जिसमें से एक की मृत्यु भी हो गई है। एग्जैक्टली हुआ क्या, terrorist ने ओपन फायर कर दिया एक जॉइंट चेक पोस्ट पर of four Rashtriya Rifles and police in Chhatregala area of Doda region. इसके बारे में जानकारी दी गई additional director general of police Anand Jain के द्वारा। उन्होंने बताया कि भाई सिक्योरिटी पर्सनल्स में जब ये हमला हुआ मिलिटेंट्स के द्वारा, आतंकियों के द्वारा, तो जो सिक्योरिटी पर्सनल उन्होंने रिटेलिएट भी किया इस हमले का। सो इन हमलों के बारे में बात करते हुए जो हाल ही में बहत्तर घंटों में तीन हमले जो हुए हैं, आनंद जैन ने कहा कि ये हमारा हॉस्टाइल नेबर है। मतलब उन्होंने पाकिस्तान का सीधे सीधे खुलकर नाम नहीं लिया, लेकिन ऑफ कोर्स उनका इशारा उसी की तरफ था कि हमारा हॉस्टाइल नेबर है जो कोशिश कर रहा है कि हमारे देश का जो पीसफुल एनवायरनमेंट है उसको किसी तरह डैमेज किया जाए। जो हीरानगर terror attack है ये एक फ्रेश इन्फिल्ट्रेशन के चलते हुआ है, जिसमें एक terrorist को मार भी गिराया गया है और बाकियों की एक तरह से सर्च अभी चल रही है। यहाँ पर ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं अभी हाल ही में लोकसभा चुनाव हुए, Jammu कश्मीर में भी लोकसभा चुनाव हुए और 50% से ज़्यादा की वोटिंग हुई है। तो ऐसा लगता है कि शायद पाकिस्तान में बैठा आतंकी संगठन शायद बौखला गया है, जिसकी वजह से ये सब कराया जा रहा है। और अभी आप जानते ही हैं कि बहुत ही जल्द विधानसभा के चुनाव भी होने वाले हैं। अगर चुनाव हो जाते हैं तो इसके बाद क्या होगा, इसके बाद इनके लिए दिक्कतें और ज़्यादा बढ़ने वाली हैं, जिसकी वजह से शायद ये सारी चीज़ें की जा रही हैं आतंकी संगठनों के द्वारा। ना इस संबंध में टेरर आउटफिट ने एक स्टेटमेंट इशू किया। ये है कश्मीर टाइगर्स टेरर ग्रुप, इसने इशू किया है स्टेटमेंट इस अटैक के बाद, जहां पर ही they said Kashmir Tigers claim responsibility for the attacks in Chhatregala area in Doda. ये जो Doda में अटैक हुआ है इसकी जिम्मेदारी ली है। यहाँ पर Mujahideen of Kashmir Tigers attack a joint naka party of Indian Army and Jammu police in Chhatregala area of Doda, जिसमें यहाँ पर they said कि कुछ इंडियन पर्सनल्स इस आतंकी हमले में मारे गए, पांच इंडियन आर्मी पर्सनल्स और एक Jammu कश्मीर पुलिस पर्सनल ये घायल हुए हैं। साथ में ये भी लिखा गया है कि ये जो वॉर है तब तक चलेगी जब तक कश्मीर फ्री नहीं हो जाता। तो कहीं ना कहीं ये बौखलाहट इलेक्शंस की ही है, पता है चीज़ें और ज़्यादा टफ होने वाली हैं। चलिए मैं आपको बता दूं कि पिछले तीन दिनों में तीन टेरर अटैक्स हो चुके हैं। सबसे पहले Reasi में हुआ, Kathua में हुआ, अब Doda इंसिडेंट जो है तो आप यहाँ देख सकते हैं, this is Doda, this is Kathua and this is Reasi. यहाँ पर जो श्रद्धालु थे उनकी बस पर अटैक किया गया, Kathua में घर में घुसकर, इसके बारे में शेयर करूंगी आपके साथ इन्फॉर्मेशन। और Doda में अभी जो आर्मी का जो पोस्ट था, टेम्प्रेरी पोस्ट था, उस पर अटैक किया गया। यहाँ terrorist, एक terrorist की मृत्यु हो गई है, मतलब उसको मार गिराया गया है इस encounter में, जो encounter किया गया उसका सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ, जब उन्होंने ओपन फायर किया है घर पर इन Jammu Kashmir Kathua. ये Kathua में जिसने अटैक किया था उसको मार गिराया गया है। नाउ Kathua की अगर हम बात करें तो यहाँ पर terrorist ने फायर किया एक घर में एट Kathua सायदा सुखल village, जो कि इंटरनेशनल बॉर्डर के काफ़ी करीब है। आप देख सकते हैं काफ़ी पास है ये एरिया जहाँ पर ये अटैक किया गया है। This is Pakistan. तो इसमें घर में अटैक किया गया था। दो terrorist में से एक को न्यूट्रलाइज ही कर दिया गया, मतलब एक को मार दिया गया, दूसरे की सर्च ऑपरेशन चल रही है फिलहाल। Reasi में क्या हुआ? Reasi में terrorist ने ओपन फायर किया एक बस पर जो कि हिंदू pilgrims को ले जा रही थी फ्रॉम शिवखोरी टेम्पल, जिसमें दस लोगों की जानें चली गई और पैंतीस के आसपास लोग इंजर्ड हुए हैं। बहुत सारी सीसीटीवी फुटेजेस के द्वारा ये पता लगा है कि सस्पिशियस व्हीकल जो है बार बार इस टेरर स्पॉट से जहाँ पर ये हमला हुआ वहाँ से गुजर रहा था और उसके बाद भी गुजरा जब ये अटैक एग्जीक्यूट हुआ। इन्वेस्टिगेशन इस मैटर में फ़िलहाल चल रही है। अकॉर्डिंग टू वेरियस सोर्सेज जो terrorist हैं ये वही terrorist ग्रुप है या सेम ग्रुप से है जिसने अभी चार मई को पूंछ में जो हमारी इंडियन एयरफोर्स के कॉन्वॉय पर हमला किया था उसी के ये लोग साथी हैं। सो, फिलहाल सिचुएशन कंट्रोल में नहीं है, encounter और सर्च ऑपरेशंस चल रहे हैं, लेकिन सीधा सीधा इशारा इसी बात पर है कि बौखलाहट है फ़िलहाल कि किस तरह से चुनाव हो रहे हैं, शांतिपूर्ण चुनाव हो गए हैं, उसके बाद अब विधानसभा चुनाव भी होने हैं। तो पिछले काफ़ी समय से शांति बनी हुई थी जिसको डिसरप्ट करने की यहाँ पर कोशिश की जा रही है और इसी वजह से ये हमले यहाँ हुए हैं। चलिए, Unacademy learners shine in UPSC CSE twenty twenty three once again, जहाँ पर तीन सौ पंद्रह ज़्यादा लर्नर्स ने क्वालिफाई किया दोस्तों, जो किसी ना किसी रूप में Unacademy प्लेटफॉर्म से जुड़े हुए थे। आप भी इनमें से एक हो सकते हैं with the help of Unacademy IAS Advantage, जहाँ पर आपको डेडिकेटेड सी सैट और एसे राइटिंग क्लासेस मिलेंगी, कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज मिलेगा जनरल स्टडीज़ का, 360 degree current affairs coverage आपको मिलने वाला है, इंटरेक्शन होगा एजुकेटर्स के साथ along with one on one mentorship and doubt solving. Test series भी आपकी सॉर्टेड है क्योंकि आपको 40 से ज़्यादा सेक्शन ऑफ फुल लेंथ टेस्ट यहाँ मिल रहे हैं। आप प्रिपेयर कर सकते हैं इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के साथ अपने U P P, U P S C, C S C के लिए। आ, ये डेट्स हैं हमारे जब कोर्सेज शुरू होने वाले हैं, बैचेस शुरू होने वाले हैं। दिल्ली में हमारे ऑफलाइन सेंटर्स मुखर्जी नगर और करोल बाग में हैं। इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं, आप सेंटर विजिट कर सकते हैं किसी भी जानकारी के लिए। यूपी में हमारा सेंटर प्रयागराज सिविल लाइंस में है, जहां पर ऑफलाइन क्लासेस चल रही हैं, ना केवल यूपीएससी सीएससी के लिए बल्कि यूपीपीसीएस के लिए भी। हिंदी और इंग्लिश माध्यम में आप इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के साथ अपनी तैयारी कर सकते हैं। बैच डेट्स आपको अपनी स्क्रीन पर दिख रही हैं, इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं किसी भी जानकारी के लिए। So that will be all from my side. I hope you like the session. Do not forget to like, share and subscribe to the channel, and also hit the bell icon so that you get notifications about the latest updates. Thank you so much. God bless. Take care. Bye bye.